Hello students, welcome to Gate at Zeal. अगर आप C programming स्टार्ट सीखना चाहते हैं फ्रॉम स्क्रैच, आपको programming की एबीसी भी नहीं आती, क्या होता है प्रोग्राम नहीं पता है, तो this video series is for you. तो इस वीडियो सीरीज़ में हम C को बेसिक से स्टार्ट करके काफ़ी डेप्थ तक कवर करेंगे। लेकिन सबसे पहला क्वेश्चन आपको माइंड में आता है कि क्या C सीखना रिलेवेंट है? आजकल जो programming language चल रही है लाइक Java स्क्रिप्ट, Python, तो हम Java स्क्रिप्ट या Python सीखें या C सीखना चाहिए? तो C is one of the oldest programming language और स्टिल C के काफ़ी सारी एप्लीकेशंस है, लाइक आपका operating systems C में इम्प्लीमेंट है, कंपाइलर, browsers, तो कोई भी सिस्टम सॉफ्टवेयर ये सभी किस में इम्प्लीमेंट होते हैं? C में इम्प्लीमेंट होते हैं। तो जितना हमारा Java स्क्रिप्ट या Python की यूटिलिटी एग्जैक्टली उतनी ही यूटिलिटी किसकी है? C की है। और it is one of the simplest programming language. अगर आप C सीख लेते हैं तो आपको Python या Java स्क्रिप्ट सीखना काफ़ी ईजी हो जाता है। तो हम स्टार्ट करेंगे फ्रॉम C programming कि what is C programming. तो C programming तो ठीक है, सबसे पहला कि what is programming, we are very ना, हमको नहीं पता है programming क्या है। तो प्रोग्राम क्या होता है? तो कंप्यूटर से कुछ भी टास्क आपको करवाना है तो you need to write a program. जैसे ह्यूमन बीइंग से कोई टास्क करवाना है तो आपको उसको इंस्ट्रक्शंस देनी होती है ना, किस ऑर्डर में क्या-क्या टास्क करना है। तो सिमिलरली जब भी कंप्यूटर से कोई टास्क करवाना है तो आपको इंस्ट्रक्शंस लिखनी होंगी और वही इंस्ट्रक्शन का सेट क्या होगा? प्रोग्राम। तो program is nothing but the set of instruction. Human being से टास्क करवाना है, कुछ काम करवाना है, आपने उसको इंस्ट्रक्शंस दी, किस लैंग्वेज में इंस्ट्रक्शन दी जिससे वो फैमिलियर है। सिमिलरली कंप्यूटर से जब टास्क करवाना है तो हमको उसको जो इंस्ट्रक्शंस देनी है उसी लैंग्वेज में देनी है जिससे वो फैमिलियर है। तो one of such language is C language. तो आज हम सबसे पहले हमारा एक C program रन करके देखते हैं to print hello. Hello print करने का एक C program रन करते हैं। किसी भी प्रोग्राम को रन करने के लिए you need compiler. C के काफ़ी सारे ऑफलाइन compilers भी अवेलेबल है, लाइक टर्बो C, डेव C, आप डाउनलोड करके उनको यूज़ कर सकते हैं, या बहुत सारे ऑनलाइन compilers भी अवेलेबल है। तो इस वीडियो सीरीज़ में हम C का एक ऑनलाइन कंपाइलर यूज़ करेंगे to run the C program. तो कैसे हम सर्च करेंगे उस कंपाइलर को, कौन सा कंपाइलर हम यूज़ कर रहे हैं, तो हम एक एग्जांपल लेते हैं। तो हमने अपना ब्राउज़र ओपन किया, ब्राउज़र में हमने टाइप किया ऑनलाइन C कंपाइलर।
ओके, तो ऑनलाइन C कंपाइलर में जो compiler it is online G D B, तो हम इस ऑनलाइन जी डी बी कंपाइलर को यूज़ करेंगे। ओके, तो हम सबसे पहले एक C प्रोग्राम यूज़ कर रहे हैं टू प्रिंट hello. हम एक C प्रोग्राम रन कर रहे हैं टू प्रिंट hello. इस स्क्रीन में आपको स्टेटमेंट्स दिख रहे हैं 1 2 3 4 5 6 अप टू 13। हमारा जो फर्स्ट इंपॉर्टेंट C स्टेटमेंट है ये 1 से लेके 7 लाइंस तक सब यूजलेस है, कमेंट्स है, वो आपके किसी इंपॉर्टेंस के नहीं है। जो आपका मेन प्रोग्राम स्टार्ट हो रहा है it is from line number 9। Line number 9 में सबसे पहला C स्टेटमेंट है इंक्लूड, हैश है, हैश के बाद include S T D I O dot H. This statement include some header file. एक हेडर फाइल को इंक्लूड कर रहा है, उस हेडर फाइल का नाम है S T D I O dot H. क्यों इंक्लूड करना, नहीं इंक्लूड किया तो क्या फ़र्क पड़ेगा वो हम आगे देखेंगे, बट सबसे पहले you need to include some header file. Header file के बाद इंट मैन लिखा हुआ है, इस इंट मैन से आपका मेन प्रोग्राम स्टार्ट होता है। जो भी आपको इंस्ट्रक्शंस देनी वो ये मेन का ओपनिंग ब्रैकेट है, ये मेन प्रोग्राम का क्लोजिंग ब्रैकेट है। तो इन ओपनिंग और क्लोजिंग ब्रैकेट्स के बीच में you need to write your instruction. सबसे पहले इंस्ट्रक्शन हमको क्या प्रिंट करवाना है, hello. तो printf is a C function. Printf के हेल्प से हम कुछ भी जो भी प्रिंट करवाना चाहते हैं वो हम प्रिंटफ की हेल्प से करवाएंगे। प्रिंटफ के बाद एक राउंड ब्रैकेट है, उस राउंड ब्रैकेट के बाद डबल कोट्स में आप जो भी प्रिंट करवाना चाहते हैं वो आप प्रिंट करवा सकते हैं ना। तो हमने डबल कोट्स में क्या लिख रखा है, hello वर्ल्ड। उसके बाद हमारा राउंड ब्रैकेट क्लोज हुआ और हर C प्रोग्राम, हर C स्टेटमेंट किससे टर्मिनेट होता है, semicolon. After every C statement there must be a semicolon. तो हमारा फर्स्ट स्टेटमेंट है प्रिंटफ, जो क्या प्रिंट करेगा हमारे लिए, hello वर्ल्ड। और फिर लास्ट स्टेटमेंट होता है हमारे मेन का return zero. Zero return, return zero का क्या मीनिंग है एग्जैक्टली हम आगे देखेंगे, लेकिन रिटर्न के साथ जीरो लिखा है, ये शो करता है कि आपका प्रोग्राम सक्सेसफुली टर्मिनेट हुआ है, सक्सेसफुली एग्जीक्यूट हुआ है। ओके, तो क्या क्या देखा हमने, very first statement is include, we include some header files. यहाँ हमने एक हेडर फाइल इंक्लूड कर रखी है, that is S T D I dot H. उसके बाद int main is the main program of the C, जहाँ आपको अपना लॉजिक लिखना। आपका फर्स्ट स्टेटमेंट है प्रोग्राम का प्रिंटफ, और सेकंड स्टेटमेंट और लास्ट स्टेटमेंट है रिटर्न। तो ये हमने अपना C प्रोग्राम लिखा है। अब इस C प्रोग्राम को रन करना है।
तो ये हमने रन पे क्लिक किया, रन पे क्लिक किया तो ये हमारे आउटपुट पेन में, ये नीचे हमारा आउटपुट पेन है, इस आउटपुट पेन में आपको क्या दिखा है, hello. तो ये प्रोग्राम क्या प्रिंट कर रहा है, hello. Suppose there is some error, है ना, प्रिंटफ hello, उसके बाद program finish with the exit code 0, वो press return to enter to exit console. तो आपने रिटर्न प्रेस किया तो वापस आप यहाँ आ गए। तो अभी हमने एक मैसेज प्रिंट करके देखा hello वर्ल्ड। तो आपको सिंपली प्रिंटफ के अंदर जो आपने डबल कोट्स में लिखा है वो मैसेज आपको चेंज करना है। जैसे हम आउटपुट में चाहते हैं Gate at Zeal, तो हमने हमारी स्ट्रिंग चेंज की, again we run the code and we get Gate at Zeal in the output. Output में आपको क्या मिला, Gate at Zeal. But what if there is some error, आपके कोड में कुछ एरर है, जैसे हम सिंपलेस्ट सिंपलेस्ट एरर करते हैं कि हमने सेमीकॉलन लगाना ही भूल गए। हर स्टेटमेंट के बाद there must be semicolon, you forget, क्या होगा। तो जैसे हमने रन किया, लाइन 13 पे क्या बोल रहा है, error expected semicolon before return. Return statement के पहले क्या चाहिए, सेमीकॉलन। और आपको ये पोजीशन भी शो कर रहा है कि कहाँ सेमीकॉलन लगाना है, है ना। ये हमने सेमीकॉलन पुट किया, रन किया, तो what we are getting in output, Gate at Zeal. तो फ्रेंड्स, आज हमने हमारा फर्स्ट वीडियो है to print the statement hello, hello world हमने प्रिंट करवा के देखा। तो क्या कंक्लूजन निकला हमारा, तो सबसे पहले कि प्रिंटफ इज द स्टेटमेंट, जो आपको कुछ भी C में प्रिंट करवाना है तो आप कौन सा स्टेटमेंट देखेंगे, प्रिंटफ। सेकंड जो कंक्लूजन ड्रॉ करा कि every C statement terminates with semicolon, हर C स्टेटमेंट के बाद आपको सेमीकॉलन लगाना है, नहीं लगाया तो एरर। और include statement include some file, क्यों इंक्लूड करना विल सी लेटर। और इंट मेन के अंदर हमको हमारा पूरा लॉजिक लिखना है। फ्रेंड्स, अगर आप इंजीनियरिंग स्टूडेंट्स हैं और आपका आई आई टीज़ और एन आई टीज़ में जाने का सपना पूरा नहीं हुआ है तो आप यह सपना अपना सपना पूरा कर सकते हैं Gate एग्ज़ाम में अपीयर होके। Gate एग्ज़ाम क्लियर करके आप एम टेक कर सकते हैं from I I Ts and top N I Ts. अगर आप एम टेक नहीं करना चाहते हैं, government job is your dream, तो Gate एग्ज़ाम क्लियर करके आप बहुत सारे P S Us like O N G C, ISRO, D R D O, इसके लिए एलिजिबल हो जाते हैं। FAANG companies like Google, Microsoft, Oracle, इन कंपनीज में जाना अगर आपका ड्रीम है तो Gate एग्ज़ाम क्लियर करके आप इन कंपनीज के लिए भी एलिजिबल हो जाते हैं। तो Gate क्लियर करके इन कंपनीज में कैसे अप्लाई करना है, ये इन्फॉर्मेशन आपको चाहिए तो please subscribe and like our channel. ये सारी इन्फॉर्मेशन, ये सारे डिस्कशन हम अपने नेक्स्ट वीडियो में करेंगे कि Gate क्लियर करके how you can apply in different companies.